जय श्री कृष्णा। चलो दोस्तों, आज मैं आपको गोवर्धन जी की परिक्रमा करवाता हूं और साथ ही साथ अगर आप सच्चे मन से इस परिक्रमा को करेंगे तो आपको घर बैठे ही परिक्रमा का फल अवश्य प्राप्त होगा। और इस परिक्रमा में, इस छोटे वीडियो में आपको मैं मुख्य मुख्य स्थान और उनकी विशेषता बताऊंगा। वैसे तो गोवर्धन जी की परिक्रमा इक्कीस किलोमीटर की है, जिसमें कि परिक्रमा को दो रूप में बांटा गया है, एक बड़ी परिक्रमा, एक छोटी रूप परिक्रमा। परिक्रमा कई तरीके से की जाती है, चलकर की जाती है, दूध से की जाती है, दंडवती की जाती है, एक सौ आठ पत्थरों की की जाती है और एक हज़ार एक सौ आठ पत्थरों की भी की जाती है और लोग बाग इसे ग्यारह हज़ार पत्थरों से भी करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम चलते हैं बड़ी परिक्रमा के सफ़र पर, जो बारह किलोमीटर का है। परिक्रमा की शुरुआत दान घाटी मंदिर से होती है। यह वह स्थान है जहां से शुभ आरंभ होता है परिक्रमा का। ऐसी मान्यता है कि इस जगह से होते हुए ब्रज की समस्त गोपियां राजा कंस को माखन का कर चुकाने जाया करती थी और यहीं पर माखन चोर कान्हा अपने ग्वाल बालों के संग मक्खन और दही का दान लिया करते थे। तो ये हुआ दान घाटी मंदिर और इसमें दूध चढ़ाने के उपरांत ही परिक्रमा शुरू की जाती है। यह मंदिर काफ़ी बड़ा है। इस मंदिर के अंदर भगवान गोवर्धन जी के रूप में उपस्थित हैं और अंदर जाने के बाद मंगल महादेव के नाम से दो शिवलिंग भी स्थापित हैं और अंदर बिल्कुल अंत में मंदिर के एक बड़ा दरबार है। परिक्रमा से करीब करीब एक किलोमीटर आगे चलने के बाद गया जी महाराज हैं। एक छोटा सा कच्चा रास्ता उनकी समाधि की तरफ गया हुआ है, जो कि मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण ने उनको साक्षात अपने दर्शन दिए थे। उसके बाद जब आप थोड़ा सा आगे चलते हैं तो आता है संकर्षण कुंड, जिसके पास में ही दाऊ जी का एक बहुत प्राचीन मंदिर मौजूद है। इसके बारे में ऐसी मान्यता है कि आज से पाँच हजार वर्ष पहले भगवान श्री कृष्ण के परपौत्र ब्रजनाभ ने दाऊ जी को विराजमान किया था। संकर्षण भगवान ही दाऊ जी हैं, जिन्हें हम बलराम बालभद्र के नाम से भी जानते हैं। फिर थोड़ा सा आगे चलते ही आता है गोविंद कुंड। गोविंद कुंड वह स्थान है जहाँ पर इंद्र ने भगवान श्री कृष्ण को गोविंद नाम दिया और सात ब्रह्मांडों की गंगाओं का जल ऐरावत हाथी की सूंड में भरकर भगवान श्री कृष्ण का जलाभिषेक किया और क्षमा याचना की। जो जल बहकर जिस जगह पर इकट्ठा हुआ वहाँ पर एक कुंड बना, उसे गोविंद कुंड कहा जाता है।
उस कुंड की चमत्कारिक लीलाएं बहुत अलग हैं, जो आज भी भगवान श्री कृष्ण के वहाँ होने का एहसास कराती हैं। फिर थोड़ा सा आगे चल के आता है पूंछरी का लोठा। नाम थोड़ा अजीब है, लेकिन इसकी कहानी भी उतनी ही अजीब है। पूंछरी का लोटा को भगवान श्री कृष्ण का सखा कहा जाता है। कहते हैं यहाँ पर जो भी व्यक्ति सच्ची श्रद्धा से परिक्रमा करने के लिए आता है, उसकी हर एक मनोकामना पूर्ण होती है। यह स्थान भले ही छोटा सा है, पर इसका महत्व बहुत अधिक है। इसके बारे में ऐसी मान्यता है कि आने वाले भक्तों को इस स्थान पर हाजिरी लगाना अनिवार्य है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण जब ब्रजधाम छोड़ रहे थे तो उन्होंने पूंछरी के लोटे को यह कार्यभार सौंपा था कि जो भी भक्त यहाँ पर आएगा आप उसकी हाजिरी लगाओगे। अब बारी आती है श्रीनाथ जी के मंदिर की। संपन्न भाव को समेटे हुए जतीपुरा का श्रीनाथ मंदिर राधा कृष्ण के प्रेम की कहानी कहता है। यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको गिरिराज जी की शिलाओं के ऊपर से आना पड़ेगा। यह प्रभु श्रीनाथ जी के शयन कक्ष में ही प्रेम गुफा का एक द्वार बना हुआ है। श्रीनाथ के मंदिर में बनी हुई यह गुफा दो प्रदेशों की अमर प्रेम कहानी बयान करती है। मेवाड़ की अजब कुमारी के पिता की जब तबीयत खराब हुई तो वह अपने पिता की शीघ्र स्वस्थ होने की मनोकामना को लिए हुए गोवर्धन तक चली आई। गोवर्धन पहुंचते ही श्रीनाथ जी को कुमारी ने निहारा और उन्हें मन ही मन अपना पति स्वीकार कर लिया। उन्हें मीरा की भांति ही श्री कृष्ण की आराधना और सेवा में लीन हो गई। अपने भक्त की भक्ति को देखकर श्री कृष्ण प्रसन्न हो उठे और उन्होंने कुमारी को अपने विराट दर्शन दिए। कुमारी ने प्रभु से श्रीनाथ द्वार चलकर अपने पिता बीमार पिता के दर्शन करने का आग्रह किया, परंतु कृष्ण तो ब्रजवासियों के प्रेम में बंधे हुए थे, इसीलिए उन्होंने ब्रज के बाहर जाने से मना कर दिया। पर भक्ति के वशीभूत होकर भगवान श्री कृष्ण ने रोजाना सोने के लिए ब्रज में आने की शर्त पर अजब कुमारी का आग्रह स्वीकार कर लिया। जब से मान्यता है कि इस गुफा के रास्ते श्री कृष्ण श्रीनाथ जी चले जाते हैं और नैनों में नींद भरते ही गोवर्धन वापस लौट आते हैं। इंद्र मान भंग, यह वह स्थान है जहाँ पर देवराज इंद्र अपने है ऐरावत हाथी के साथ उतरे थे। जैसे कि इसके नाम से ही प्रतीत होता है, यह वही स्थान है जहाँ पर देवराज इंद्र का मान भंग हुआ था। आपको जानकर हैरानी होगी कि ऐरावत हाथी के पद चिन्ह अभी तक दिखाई देते हैं। आप इन चिन्हों को मान भंग वाले मंदिर के निकट देख सकते हैं। फिर आते हैं लुक लुक दाऊजी। लुक लुक मतलब कि छुप छुप के देखना। ऐसी मान्यता है कि goverdhan parvat पर भगवान श्री कृष्ण ने जब सोलह हजार एक सौ आठ गोपियों के संग महारास किया था, जिसे दाऊजी ने छुप छुप कर देखा था। महारास को देखने के लिए दाऊजी भाई शेर के रूप धारण किए हुए थे और छुपने के लिए आसपास की लताओं का सहारा लिया था।
उसके बाद ही दाऊ जी भैया को लुक लुक दाऊ जी के नाम से भी जाना जाने लगा। कहते हैं कि यहाँ बलराम जी शेर के रूप में दर्शन देते हैं। फिर जतीपुरा का नाम तो हम सब जानते होंगे, जो बुखार बिंद के नाम से प्रसिद्ध है। यह है अगला पड़ाव। जतीपुरा के बारे में ऐसी मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण का मुख होने का यहाँ आभास होता है। जतीपुरा में जाकर श्रद्धालु प्रसाद अर्पण करते हैं, क्योंकि परिक्रमा के दौरान इस मंदिर में के प्रसाद का बहुत ही अधिक महत्व बताया गया है। यहाँ पर आपको भगवान गिरिराज जी के मुखारविंद के रूप में श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम के मुख के भी दर्शन होते हैं। इसीलिए यहाँ पर छप्पन भोग लगाए जाने की परंपरा है। गोवर्धन जी की पूजा करने के बाद भगवान श्री कृष्ण ने यहाँ बैठकर खुद भोग लगाया था गोवर्धन जी को, और खुद ही भोग स्वीकार किया था, इसीलिए इसको मुखारबिंद कहा जाता है। अब चलते हैं छोटी परिक्रमा की ओर। छोटी परिक्रमा नौ किलोमीटर की है। यह जत जतीपुरा मुखारबिंद के बाद छोटी परिक्रमा शुरू हो जाती है। इसमें सबसे पहला पड़ाव जो आता है वो लक्ष्मी नारायण मंदिर का आता है। कोई मनोकामना पूर्ण हो होने पर या किसी मनोकामना को लेकर दूध की परिक्रमा इसी लक्ष्मी नारायण मंदिर से शुरू की जाती है। मंदिर में विराजमान लक्ष्मी नारायण देवता धन, सुख, समृद्धि के प्रतीक माने जाते हैं। goverdhan parvat parikrama के लिए आने वाले दूध की धार से परिक्रमा करने वाले सभी भक्त परिक्रमा से पहले लक्ष्मी नारायण मंदिर में पूजा की शुरुआत करते हैं। थोड़ा सा आगे चलने के बाद आता है चूतर टेका, जहाँ पर तीर्थयात्री आकर थोड़ा विश्राम करते हैं और आगे जाते हैं और भगवान का अंग माना जाता है। उसके बाद आता है ललिता कुंड, जो राधा जी की प्रिय सखी का कुंड है। फिर थोड़ा सा आगे चलने के बाद आता है उद्धव कुंड। इसकी एक विशेषता है, कहते हैं जब उद्धव जी को अपने ऊपर पछतावा हुआ कि उन्होंने किनकी परीक्षा लेनी चाहिए ब्रिज में आकर, तो उनकी आंखों से अश्रु गिरे और जिस जगह पर वो अश्रु गिरे वहाँ पर एक कुंड बना, उसी कुंड को उद्धव कुंड कहा जाता है। फिर आता है श्याम कुंड। श्याम कुंड भगवान श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी से बनाया था। वह इसलिए बनाया गया था कि जब उन्होंने एक राक्षस जो कि बछड़े के रूप में था उसका वध किया था, ताकि उसका पाप श्री कृष्ण को ना लगे, इसीलिए वह कुंड खोदकर उसमें स्नान किया था। उसी के साथ है राधा कुंड। राधा कुंड का मान्यता यह है कि राधा जी ने जब श्री कृष्ण ब्रजधाम छोड़कर चले गए थे तो उनकी याद में अपने कंगन से वह कुंड बनाया था, इसीलिए उस कुंड का नाम कंगन कुंड भी है, जो कि श्याम कुंड के बिल्कुल साथ है। फिर आता है कुसुम सरोवर। कुसुम सरोवर बहुत ही सुंदर बना हुआ एक सरोवर है। माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी यहाँ छुप छुप कर मिलने आया करते थे।
कुसुम सरोवर की लंबाई चार सौ पचास फीट और गहराई साठ फीट है और इसका सौंदर्य ही लोगों को इस स्थान तक खींच कर लाता है। यहाँ के स्थानीय लोगों का मानना है कि इस सरोवर में पारस पत्थर और नागमणि है, जिस कारण इस सरोवर को रहस्यमय भी कहा जाता है। फिर आते हैं कान वाले बाबा। यह कान वाले बाबा का मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध है। मंदिर के चमत्कार के किस्से पूरे ब्रज में मशहूर हैं और इस मंदिर में स्थित गिरिराज जी के पत्थर रूपी स्वरूप में चमत्कारी कान हैं। परिक्रमा करते हुए भक्त इस मंदिर के में आते हैं और गिरिराज जी महाराज के कान में अपनी मनोकामना मांगते हैं। फिर आती है मानसी गंगा। मानसी गंगा की कहानी कुछ इस प्रकार है। एक बार यशोदा मैया और नंद बाबा ने गंगा स्नान का मन बनाया और वो चले। चलते चलते जब वो गोवर्धन जी तक पहुँचे तो शाम हो गई और उन्होंने वहीं विश्राम करने का अपना मन बनाया। यहाँ पर रात्रि गुजारते हुए श्री कृष्ण के मन में विचार आया कि व्रज धाम में ही सभी तीर्थों का वास है, परंतु व्रजवासी इसके गुण और महानता की महिमा से अनजान है। श्री कृष्ण के ऐसे मन में विचार करते ही गंगा जी ने अपने मानसी रूप में गिरिराज जी की तलहटी में प्रकट किया। जब सुबह ब्रजवासियों ने गिरिराज जी को तलहटी में देखा तो गंगा जी को देखकर सब हैरान रह गए। तब श्री कृष्ण ने कहा कि ब्रज भूमि की सेवा करने के लिए तो तीनों लोक सब तीनों लोकों के सभी तीर्थ यहाँ आकर विराजते हैं और आप गंगा स्नान के लिए ब्रज छोड़कर जा रहे हैं। यही कारण है कि यहाँ गंगा मैया स्वयं मानसी रूप धारण किए कार्तिक मास की अमावस्या को पधारी है। जय श्री कृष्ण। दोस्तों, उम्मीद है कि सारे तीर्थ स्थान आप जब जाएंगे तो अवश्य दर्शन करेंगे। गोवर्धन जी की परिक्रमा किस नियम के साथ करनी चाहिए, किन किन नियमों का पालन करना चाहिए, उसके ऊपर भी एक वीडियो अवश्य बनाऊंगा। भगवान श्री कृष्ण और गोवर्धन जी आपके ऊपर अपनी कृपा हमेशा रखें।